नमस्कार दर्शकों, आप सभी का स्वागत है। आप सब कैसे हैं? मुझे आशा है आप लोग कुशल से हों, कुशल मंगल से होंगे, स्वस्थ होंगे, प्रसन्न होंगे, मस्त होंगे। आप अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा आप अपने मित्रों को भी शेयर कीजिए। कमेंट बॉक्स में राधे राधे कमेंट करना ना भूलें, वीडियो को स्किप करके ना देखें। आज हम बात कर रहे हैं देव Guru Brhaspati की वृषभ राशि में गोचर गोचर 2024। तो वृषभ राशि के जातकों के लिए क्या प्रभाव देंगे देवगुरु बृहस्पति वृषभ राशि में, वृषभ राशि के जातकों? तो चलते हैं विषय पे। देवगुरु बृहस्पति वैदिक ज्योतिष के अनुसार इस वर्ष वर्ष जो वर्ष होने वाली महत्वपूर्ण ज्योतिष घटनाओं में से एक है देवगुरु बृहस्पति का गोचर। देवगुरु बृहस्पति को शुभ ग्रहों के रूप में देखा जाता है और वैदिक ज्योतिष के अनुसार देवगुरु बृहस्पति का गोचर बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है। अगर आपके जन्म कुंडली में लग्न में गोचर अगर कहीं भी बैठा हुआ केंद्र में या भाग्य में स्थान या पंचम में, केंद्र या त्रिकोण में, तो सौ दोषों को, सौ पापों को दोष दूर कर अकेला गुरु बृहस्पति कर देंगे। अगर उस पे चंद्र की दृष्टि हो तो और ही सोने में सुहागा हो जाएगा। अगर चंद्र और गुरु का युति हो तो और जबरदस्त लाभ। तो देव गुरु गुरु का गोचर बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है। देव गुरु बृहस्पति जब गोचर करते हैं तो जिन भावों पर भी देव गुरु बृहस्पति की दृष्टि पड़ती है वहां अमृत की वर्षा होती है के समान। शुभ दृष्टि डालते हैं जिसे व्यक्ति को शुभ परिणामों की प्राप्ति होती है। देवगुरु बृहस्पति को ज्योतिष में जीव भी कहा गया है। देवगुरु बृहस्पति शनि के बाद दूसरे मंद गति से चलने वाले ग्रह माने जाते हैं। अगर कोई ग्रह एक राशि में सबसे ज्यादा शनि ही अप रहते हैं। एक राशि में शनिदेव ढाई वर्ष तक रहते हैं और देव गुरु बृहस्पति लगभग तेरह महीने तक एक राशि में रहते हैं। एक राशि में तेरह महीने के बाद दूसरे राशि में गोचर कर जाते हैं। तो गोचर पिछले वर्ष 22 अप्रैल 2023 को देवगुरु बृहस्पति अपनी स्वराशि मीन राशि से निकलकर अपने मित्र मंगल की राशि में में गोचर कर रहे हैं। अब ये यही देवगुरु बृहस्पति वर्ष 2024 में अपनी मित्र मेष राशि से निकलकर दैत्य गुरु शुक्र की राशि वृषभ राशि में गोचर करने जा रहे हैं। और यदि तिथि और समय की बात की जाए तो देवगुरु बृहस्पति 1 मई 2024 को दोपहर के दो बजकर उनतीस मिनट पर वृषभ राशि में गोचर करेंगे। अपने गोचर के दो दिन बाद ही यानी कि 3 मई 2024 को रात्रि दस बज के आठ मिनट पर देवगुरु बृहस्पति अस्त अवस्था में आ जाएंगे और इसे देवगुरु बृहस्पति का तारा डूबना या गुरु तारा डूबना कहा जाएगा, जहां पर लगभग एक महीने बाद 3 जून 2024 की प्रातः तीन बज के इक्कीस मिनट पर यह अस्त अवस्था से उदित अवस्था में आ जाएंगे। जिस दौरान देवगुरु बृहस्पति अस्त होते हैं उस दौरान शुभ मांगलिक कार्यों जैसे विवाह आदि नहीं किए जाते हैं। शुभ मांगलिक कार्य सारे बंद कर दिए जाते हैं। देवगुरु बृहस्पति के पुनः उदय होने पर ये कार्य शुभ और मांगलिक कार्य शुरू हो जाते हैं। इसी वृषभ राशि में विराजमान रहकर देवगुरु बृहस्पति 9 अक्टूबर 2024 को प्रातः दस बज के एक मिनट पर वक्री अवस्था में अपनी वक्री चाल शुरू कर देंगे और उनकी यह चाल अगले वर्ष 4 फरवरी 2025 की दोपहर के एक बज के चालीस मिनट तक रहेगी। देवगुरु बृहस्पति को शुभ और शुभ और वृद्धि कारक ग्रह कहा जाता है। जिन जा, जिन भावों पर देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि पड़ती है, अपनी शुभ दृष्टि से उन भावों की ओर उनसे संबंधित फलों की वृद्धि करते हैं। आइए जानते हैं कि देवगुरु बृहस्पति का वृषभ राशि में होने वाला गोचर वर्ष 2024 में आप पर क्या प्रभाव डालेगा। देवगुरु देवगुरु दे, देवगुरु 2024 आपके लिए किस प्रकार के परिणाम लेकर आएगा। तो चलते हैं वृषभ राशि वाले वीडियो को स्किप करके ना देखें। अगर आप ना समझ पाए तो वीडियो को बार बार आप एक बार दो बार रिपीट करके आप देखें। गुरु गुरु का गोचर 2024 वृषभ राशि गोचर। देवगुरु बृहस्पति आपकी राशि के लिए अष्टम भाव और एकादश भाव के स्वामी हैं। अपने इस गोचर काल में देवगुरु बृहस्पति आपके प्रथम भाव में यानी आपके ही राशि में विराजमान होंगे। तेरह महीने के लिए देवगुरु बृहस्पति का यह गुरु गोचर 2024 वृषभ राशि में ही होने के कारण आपके लिए विशेष प्रभावशाली साबित हो सकता है। आपके दो कारक भावों के स्वामी होंगे। स्वामी होने के कारण देवगुरु बृहस्पति शुक्र की राशि में अधिक अनुकूल परिणाम नहीं देते हैं। अष्टम भाव के स्वामी का आपकी राशि में गोचर करना आपके गुप्त विद्याओं और गुप्त ज्ञान प्रदान करने में मदद करेगा। एक आपकी राशि दैत्य गुरु शुक्र की है और दूसरे गुरु देव गुरु बृहस्पति दैत्यों के घर में आ रहे हैं। तो कभी भी गुरु कभी भी किसी का बुरा नहीं करते। अगर अच्छा नहीं करेंगे तो बुरा भी नहीं करेंगे। और जहां पे दृष्टि डालेंगे वहां पे आपके राशि अनुसार फल देंगे। आप बात करते हैं उसका भी दृष्टि प्रभाव पे भी बात करते हैं। गुप्त ज्ञान प्रदान करने में मदद करेगा। आप ज्योतिष रिसर्च आदि विषयों में या किसी गुप्तचर सेवा में बहुत अच्छा प्रदर्शन कर सकते हैं। इस समय में आपको सफलता मिल सकती है। आप दान, धर्म, तंत्र मंत्र जैसे कार्य में भी कर सकते हैं। एकादश भाव के स्वामी का आपकी राशि में जाना आर्थिक लाभ के योग बनाएगा। आप धन प्राप्त करने की दिशा में प्रयासरत नजर आएंगे और इसके लिए जितना हो सके उतनी कोशिश करेंगे। इससे आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार आएगा। लेकिन इन भावों के स्वामी का आपकी राशि में होना आपके स्वास्थ्य के लिए अधिक अनुकूल नहीं कहा जा सकता है। आपके उदर रोग, मोटापा से संबंधित समस्या परेशानी कर सकता है। यहाँ स्थिति देव Guru Brhaspati आपके पंचम भाव पंचम भाव पर दृष्टि डालेंगे। यहाँ पर केतु विराजमान है। यह आपकी संतान के लिए अच्छा रहे रहेगा। इसमें संस्कारों की वृद्धि होगी और वह अपने जीवन में उन्नति करेंगे। और स्थिति पर आपके सप्तम गोचर कुछ जानते हैं। देवगुरु बृहस्पति की कृपा से गुरु गोचर 2024 में यदि आप किसी प्रेम संबंध में हैं तो देवगुरु बृहस्पति का गोचर आपके उस प्यार के लिए कुछ भी कर गुजरने वाला बन सकता है और आप किसी भी हद तक जाने को तैयार रहेंगे। देवगुरु बृहस्पति की कृपा से आपका प्रेम विवाह भी इस वर्ष हो सकता है। यहाँ स्थिति देवगुरु बृहस्पति आपके सप्तम भाव को भी पूर्ण सप्तम दृष्टि से देखेंगे, जिससे आपके वैवाहिक जीवन चल रही आ, आ रही समस्याओं में बहुत हद तक कमी आ सकती है। भले ही शनि की दृष्टि भी आपके सप्तम भाव पर होगी, लेकिन उन चुनौतियों को दूर करने में देवगुरु बृहस्पति का महत्वपूर्ण योगदान होगा और आपके रिश्ते को बचाए रखने की पूरी कोशिश करेंगे। देवगुरु बृहस्पति की नवम दृष्टि आपके नवम भाव पर यानी भाग्य भाव पर होने से आप धर्म कर्म के लिए भी तीर्थयाटन करेंगे। परिवार के साथ भी कभी अकेले शुभ और तीर्थ स्थल पर जाकर देवी देवताओं के दर्शन करेंगे, इससे आपको संतुष्टि मिलेगी। अत्यधिक पूजा करना आपके लिए नुकसानदायक हो सकता है, इसीलिए नियमबद्ध होकर आराम से पूजा करके अपने इष्ट देव को मानने से आपको सफलता मिलेगी। तीन मई से तीन जून के बीच जब देवगुरु बृहस्पति अस्त अवस्था में होंगे तो इस दौरान स्वास्थ्य समस्या के प्रति विशेष सावधानी बरतने बरतें। आप बीमार पड़ सकते हैं। वर्ष के अंतिम महीना जब 9 अक्टूबर से अक्टूबर से देवगुरु बृहस्पति वक्री अवस्था में आ जाएंगे, तब आपको अपने वैवाहिक जीवन में कुछ तनाव का सामना करना पड़ सकता है। धन को लेकर आप और आपके जीवन साथी के बीच कुछ कहासुनी हो सकती है। आपके जीवन में ससुराल पक्ष के लोग का बड़ा हस्तक्षेप हो सकता है, जो आपको परेशानी दे सकता है। संतान पक्ष को लेकर आप थोड़े चिंतित रहेंगे। लंबी यात्राओं में कुछ समस्या हो सकती है, इसीलिए पूरी तैयारी से जाएं। उपाय आपको गुरु के गुरुवार के दिन Guru Brhaspati की बीज मंत्र की जाप करें। ओम ग्राम ग्रीम सह गुरुवे नमः, ओम ग्राम ग्रीम सह गुरुवे नमः, ओम ग्राम ग्रीम सह गुरुवे नमः का नियमित जाप करना चाहिए। गुरु गोचर 2024 आपके लिए मंगलमय हो। मैंने देवगुरु बृहस्पति का वृषभ राशि में गोचर आपके ही राशि में यानी आपके लग प्रथम भाव में गोचर का प्रभाव फल आपको पूरे वर्ष की जानकारी मैंने दिया हूँ। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए, कमेंट बॉक्स में राधे राधे कमेंट करना ना भूलें। और अगर आप सक्षम हैं तो चैनल का मेंबरशिप और सुपर थैंक्स दे दें और आप अपने मित्रों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इसी के साथ अपनी वाणी को यहीं पे विराम देता हूँ। प्रेम से बोलिए राधे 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 राधे।